हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है और फाइनली CSIR NET का स्कोर कार्ड आ चुका है, मतलब रिजल्ट आ चुका है। पर अभी तक स्टूडेंट्स को ये पता नहीं पड़ रहा है कि सर कट ऑफ कितना गया है। हमारा जो मार्क्स है वो तो हमें पता पड़ गया है, पर क्या सर हमने CSIR NET jrf qualify किया है या CSIR NET qualify किया है, सर कट ऑफ क्या जा सकता है? तो देखो, नॉर्मली स्कोर कार्ड आने के विद इन वन वीक जो है वो कहीं ना कहीं कट ऑफ जारी कर दिया जाता है, तो आप सात से आठ दिन का वेट कर लीजिए। पर हाँ, आपके मन में सवाल उठ रहा है कि सर हाँ मेरा स्कोर ये हो रहा है, क्या सर मेरा net क्लियर होगा कि नहीं होगा? तो मैं आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश करता हूं कि आप कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। पर मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर कोई स्टूडेंट यहां पे पहली बार जुड़ रहा है और उसको यह पता नहीं है कि CSIR NET का रिजल्ट कहां पे देखना है, तो इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मैंने डाला है। और ये एनटीए की वेबसाइट पे जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे, ये आपके पास यहां पे पूरा डैशबोर्ड खुल जाएगा और यहां पे लिखा होगा कि CSIR NET UGC दिसंबर 2022 एंड जून 2023 का जो रिजल्ट है, वहां पे आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और यहां पे जो नीचे लिखा हुआ है सिक्योरिटी पिन ये डालेंगे और लॉगिन करेंगे तो आपको अपना रिजल्ट यहां पे दिख जाएगा, राइट। और उस रिजल्ट के हिसाब से आपको यहां पे पता पड़ेगा कि आपके कितने पार्ट में, कौन से कौन से पार्ट में कितने कितने मार्क्स आ रहे हैं और आपके टोटल मार्क्स यहां पे कितने बन रहे हैं। अब मैं थोड़ा सा आपको बताना चाह रहा हूं, ये बार बार मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं कि जो प्रीवियस कट ऑफ है वो क्या है, उसके हिसाब से आप इसको प्रेडिक्ट कर सकते हैं। तो सुनिए, यहाँ पे CSIR NET सितंबर 2022 का जो रिजल्ट रहा था उसमें 96 पे जेआरएफ का कट ऑफ गया था जनरल कैंडिडेट का, और 87 पे यहाँ पे एलएस का कट ऑफ गया था। इसमें जो ईडब्ल्यूएस है उसका 85 गया था और यहाँ पे एलएस की बात करी जाए तो 76 मार्क्स गया था, 64 पे एससी कैंडिडेट का गया था और अगर हम लोग बात करें एलएस की तो 58 मार्क्स के आसपास गया था। तो इस बार का जो कट ऑफ है वो मुझे लगता है कि इसी के आसपास जाना चाहिए, आ, क्योंकि यहाँ पे ये सुनने में भी आ रहा है कि जो दिसंबर 2022 का और जो जून 2023 का एग्जाम एक साथ हो रहा है, तो हो सकता है कि इस बार कैंडिडेट्स ज्यादा क्वालिफाई कराए जाएं क्योंकि दो एग्जाम एक साथ मर्ज हो रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि कट ऑफ यहां पे कम जाएगा। अगर आप जनरल कैंडिडेट और आपका मार्क्स 85 के आसपास आ रहा है तो आपका यहां पे एलएस क्लियर होने की संभावना पूरी बनती है। मतलब ये मान के चलिए कि जो सितंबर 2022 की कट ऑफ है इससे दो तीन मार्क्स कम कर लीजिए आप, राइट। जैसे कि अगर बात करी जाए 95 के आसपास अगर आपका स्कोर है, आपका जेआरएफ यहाँ पे क्वालिफाई हो जाएगा। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट है तो आपका 83 मार्क्स के आसपास है और ओबीसी है तो 79 मार्क्स के आसपास है। तो ये आप यहाँ पे बेंचमार्क रख के अपना कैलकुलेशन कर सकते हैं। देखो, ये मैं सिर्फ यहाँ पे अपना अनुमान बता रहा हूं, ये कोई 100% सत्य नहीं है क्योंकि ये जस्ट मेरा प्रेडिक्शन है। नॉर्मली हम लोग जो भी बात करते हैं वो कहीं ना कहीं कैलकुलेटिव होती है, पर हाँ हो सकता है ये गलत भी हो, पर 99% मुझे ऐसा लगता है कि ये संभावना यहाँ पे हो सकती है। बाकी फरवरी 2022 का कट ऑफ भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, 98 जो है वो जेआरएफ का कट ऑफ गया था फॉर जनरल कैंडिडेट और 88 मार्क्स जो गया था वो यहाँ पे हमारे पास एलएस के लिए गया था जनरल कैंडिडेट का। उसी टाइप से ओबीसी और ये पूरा जेआरएफ का कट ऑफ दे रखा है, ये पूरा एलएस का कट ऑफ दे रखा है। आ, सभी कैटेगरी के हिसाब से आप देख सकते हैं। नवंबर 2020 में जो कट ऑफ गया था ये ज्यादा गया था, है ना, क्योंकि उस टाइम पे थोड़ा सा पेपर ईजी था। इस बार का जो पेपर है वो भी थोड़ा सा मॉडरेट था, है ना। तो कट ऑफ जो है वो मुझे ऐसा लगता है कि दिसंबर 2022 और फरवरी 2022 के आसपास ही रहने वाला है, थोड़ा कम जा सकता है अगर ये डबल कैंडिडेट को यहां पे क्वालिफाई करते, क्योंकि दो एग्जाम को मर्ज करके इस एग्जाम को कंडक्ट कराया गया था। तो ये मुझे ऐसा लगता है और ये मेरी प्रेडिक्शन है कि जो आपका कट ऑफ है जनरल कैंडिडेट का फॉर जेआरएफ वो 95 मार्क्स के आसपास रह सकता है। पांच मार्क्स आप ऊपर माइनस, पांच मार्क्स आप प्लस माइनस कर दीजिएगा प्लीज, इतना एडवांटेज मुझे दीजिएगा। और जो एलएस कैंडिडेट है उनका 85 मार्क्स के आसपास कट ऑफ जा सकता है। जनरल कैंडिडेट के लिए पांच मार्क्स आप प्लीज ऊपर नीचे कर दीजिएगा, क्योंकि इतना मार्जिन हम लेके चलते हैं। हाँ, क्योंकि हम लोग यहाँ बात कर रहे हैं एनालिसिस बेस पे। आपने जो जून 2023 एग्जाम में दिया आपका स्कोर कितना आ रहा है प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। एंड जो भी स्टूडेंट CSIR NET की तैयारी कर रहे हैं, IIT JAM या GATE एग्जाम की तैयारी, जनरल एप्टीट्यूड बेहतर बनाना चाह रहे हैं, यहाँ जाके वीडियो देख सकते हो और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.